हेलो गाइस, pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम लाए हैं बहुत ही ख़ास रेसिपी। तो आप जैसा कि देख रहे हैं, तो आज मैंने लाई हूँ चिली मटर पनीर। तो सबसे पहले मैं दूध लूँगी। तो ये मेरा ढाई लीटर के करीब दूध है, जो मैं इससे आज पनीर बना के दिखाऊँगी। तो मैंने सोचा कि आज क्यों ना घर पे ही पनीर बनाया जाए, मार्केट का तो आज नहीं मंगाया है मैंने। तो ये देखिए, मैंने आज एक ही नींबू से पनीर को बना करके तैयार किया है। तो इस तरह से आपको दूध को चलाना है। और आप ये देखिए, मैं नींबू का रस इस तरह से कटोरी में निकाल लिया है, इसमें थोड़ा सा पानी भी मिला लिया है। तो जब आपको लगे कि आपका दूध गर्म हो चुका है तो आप इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा नींबू डालें और दूध को चलाते रहें। तो ये देखिए, आपको जैसा कि मेरे वीडियो में दिख रहा है, मैं इस तरह से चम्मच से चलाती जा रही हूँ और मेरा थोड़ा थोड़ा सा ये पनीर फटने के की उसमें आ गया है। अब अब थोड़ा सा और हम डालेंगे ताकि हमारा पनीर एकदम साफ बन के तैयार हो जाए। तो हम थोड़ा सा नींबू अभी बचा है कटोरी में मेरे, तो मैं थोड़ा सा और डाल दूँगी। ये देख रहे हैं आप, तो डाल दिया है। आज मैं एक ही नींबू से, आज मेरे पास विनेगर नहीं है, आपके पास हो तो आप विनेगर से भी उसमें आप डाल करके कटोरी में थोड़ा सा पानी मिला लें और इस तरह से चलाते रहें, तो उससे भी पनीर बहुत अच्छा फट के तैयार हो जाता है। या आपके पास साटरी हो या टाटरी हो, लेकिन मेरे पास आज कुछ नहीं था, नींबू था, तो मैंने आज नींबू से ही पनीर फाड़ के तैयार कर लिया है। तो जो घर का पनीर होता है बहुत ही सॉफ्ट होता है और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। ये शुद्ध होता है क्योंकि मार्केट में तो बहुत सारी चीज़ें मिली रहती हैं। तो मैंने सोचा दूध रखा हुआ था, क्यों ना शुद्ध ही पनीर बनाया जाए। तो ये देखिए, अब मैंने पनीर को कपड़े से छान लिया है। तो इस तरह से आप कपड़े से छान लें और फिर आपको पानी से अच्छे से धुल लेना ताकि जो नींबू की खटास है वो इसकी बाहर निकल जाएगी। हमें इस तरह से पानी से धुल लेना है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और आप इस तरह से हाथ से मसल मसल के उसको धुल के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने अब पनीर को अच्छे से धुल लिया है और ये मेरा पनीर कम से कम आधा किलो के करीब तैयार हुआ है, क्योंकि मैंने दूध भी काफ़ी लिया हुआ था। ये तीन लीटर के करीब होगा। तो घर का दूध है तो पनीर अच्छा निकल आता है। तो इस तरह से हम पानी को निचोड़ लेंगे। और आपको क्या करना है, किसी भारी बर्तन से, बहुत ज़्यादा भारी बर्तन नहीं लेना है, उसको दबा देंगे। ज़्यादा यदि आप भारी बर्तन रखेंगे तो हमारा पनीर टाइट बन के तैयार होगा। तो आपका थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब हम लेंगे मटर, तो मटर के हम दानों को छील लेंगे। और अब हमने ली है कुछ प्याज, टमाटर और हरी मिर्च। इस तरह से थोड़ी सी तेल डाल के हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, क्योंकि आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट, जैसे रेस्टोरेंट में सब्जी होती है तो उस तरह से बनाएँगे। और मैंने अभी पिछले।
तो ये देखिए हम मसालों को इस तरह से मिक्सी में पीस लेंगे। अब हमारा पनीर भी सेट हो चुका है। अब हम इस तरह से आपको जैसे भी पीस पसंद हो, छोटे बड़े, उस तरह से काट लें। तो मैं थोड़ा सा पनीर बचा लूँगी क्योंकि मुझे उसमें कद्दूकस के भी डालना है। यदि आपको ना पसंद हो तो आप पूरा पनीर भी बना सकते हैं। इस तरह से यदि सब्ज़ी आप बनाते हैं तो ये बहुत ही स्वादिष्ट और ये खाने में तो अच्छी होती लगती ही है और देखने में भी बहुत सुंदर लगती है। तो ये देखिए मैंने उसी कढ़ाई में ये अब तेल और डालेंगे हम और अब हम थोड़ा सा पनीर को फ्राई कर लेंगे। आज मैं पनीर फ्राई करके सब्ज़ी बना के दिखाऊँगी। और ये देखिए मैंने यहाँ पे मसाले की ग्रेवी भी तैयार कर ली हुई है और मसाला जो हम पीसेंगे वो अच्छा सा बारीक हमें पीस के तैयार करना है। तो अब हम पनीर को इस तरह से थोड़ा सा गोल्डन होने तक भून देंगे। हमें ज़्यादा नहीं पनीर को चलाना है, थोड़ा सा ही भूनेंगे। इससे हमारा पनीर का जो टेस्ट होगा बहुत ही अच्छे से बन के तैयार होगा। तो अब हम फिर वही कढ़ाई अब हम तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ये देखिए अब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो रहा है। तो आप जब भी सब्ज़ी बनाएँ, तेल को अच्छे से गर्म होने दें, तब तक ये धुआँ ना देने लगे। अब हम इसमें डाल देंगे तेज़पत्ता और थोड़ा सा इलायची, और जो बड़ी इलायची होती है वो डाली हुई है मैंने, और थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और हम उसमें डाल देंगे जो हमने मसाले की ग्रेवी बनाई हुई थी, और लहसुन भी डाल दिया था मैंने। और अब हम अदरक लहसुन का जो पेस्ट तैयार किया वो भी डाल देंगे और इस तरह से मसालों को हम भूंज लेंगे। और मैंने इसमें सारे मसाले डाल दिए हैं, धनिया, हल्दी और अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा मटर डाल देंगे और ढक्कन लगा करके इसको थोड़ा सा पका लें, क्योंकि मटर मैंने बॉयल नहीं किया है। इस समय तो बहुत अच्छा मटर आ रहा है और आप चाहें तो इसको आ, मटर को बॉयल भी कर सकते हैं। अब हमें डालना है थोड़ा सा खोया, क्योंकि आज मैंने बताया भी है कि आज मैं सब्ज़ी एकदम हट के बना रही हूँ, तो मैं इसमें थोड़ा सा मैंने खोया लिया है पचास ग्राम के करीब, और थोड़ी सी हम इसमें एक चुटकी चीनी डाल देंगे। अब हम कलर के लिए देगी मिर्च डालेंगे। देगी मिर्च को आपको बाद में ही डालना है, क्योंकि जो यदि आप पहले डालेंगे तो इसमें सब्ज़ी में कलर हमारा इतना अच्छा नहीं आएगा। तो आप जब आपका मसाला भुन जाए तभी आप देगी मिर्च को डालें। तो ये देखिए मसाला हमारा अब अच्छे से भुन चुका है और मटर भी हमारा पक चुका है। यदि आपको लगे कि हमारा मटर कम पका है तो थोड़ा सा इस तरह से ढक्कन थोड़ा सा बंद कर दें और आँच को धीमा कर दें, तो मटर हमारा अच्छे से पक जाएगा। अब हम डाल देंगे इसमें पनीर और पनीर के साथ में हमें थोड़ा सा और चला देंगे ताकि जो हमारा मसाला का फ्लेवर है वो पनीर के अंदर चला जाए। तो इस तरह से हम सब्जी को चलाते जाएंगे।
और अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप पानी। आपको जिस तरह से पसंद हो उसी हिसाब से आप पानी डाल सकते हो। जितनी भी आपको सब्ज़ी गाढ़ी पतली पसंद हो उसी हिसाब से आप पानी को डाल दें। अब हम आँच को तेज़ कर देंगे और इसको पकने देंगे। तो जब तक मेरी सब्ज़ी ये पक के तैयार हो रही है, यदि आप मेरी चैनल में नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करें। और आप कमेंट नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, बस अपना साथ बनाए रहें। तो ये देखिए अब हमारी सब्ज़ी बस पकने वाली है। अब हम इसको ढक्कन से इस तरह से कवर कर देंगे। तो अब ये देखिए हमारी सब्ज़ी एकदम पक चुकी है। अब आप कैसे पता चलेगा कि आपकी सब्ज़ी पकी है? तो ये देखिए पनीर हमारा एकदम ऊपर आ चुका है। बस सब्ज़ी की पकने की पहचान यही है कि हमारी जो हमने पनीर इसमें डाला हुआ है वो अपने आप से ही कुछ टाइम पे देखिए आप कि आपका पनीर एकदम ऊपर दिखने लगेगा। तो हमारी सब्ज़ी अब बन चुकी है। तो ये देखिए सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है। तो आप चाहें तो इसको पापड़ में और पुलाव चावल में जिसमें भी पसंद हो आपको, पूड़ी या रोटी, उसके साथ मज़े ले सकते हैं। तो आज की रेसिपी हमारी बन के तैयार है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे हरा धनिया और यदि आपको और थोड़ा टेस्ट बढ़ाना है तो आप इसमें एक चम्मच शुद्ध देसी घी डाल सकते हैं। तो ये देखिए पनीर अब तैयार है। तो अब चलते हैं, आज के लिए इतना ही काफ़ी, फिर मिलते हैं कल नए वीडियो में।